आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो आपका 1.2 मिलियन टन pellet plant रहता है, उसमें जो वाइट बेल्ट यूज होता है, वाइट बेल्ट के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। और मेरा जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो आपका रहेगा ऑन साइज के रिलेटेड, उस वीडियो के लिए थोड़ा वेट कर लीजिए। और जल्दी शुरू करते हैं आज का इस वीडियो जिसमें हम लोग बात करेंगे वाइट बेल्ट का जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन रहता है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में।
वाइट बेल्ट आपके 1.2 मिलियन टन pellet plant में जो वाइट बेल्ट यूज होता है उसका वाइट कितना रहता है, उसका वाइट रहता है four two double zero M M यानी चार हज़ार दो सौ एम एम। उसके बाद आपका जो कन्वेयर रहता है वाइट बेल्ट का कन्वेयर, उसका लेंथ कितना रहता है, जो आपका वाइट बेल्ट का कन्वेयर रहता है उसका लेंथ रहता है six thousand six hundred M M. उसके बाद जो आपका वाइट बेल्ट रहता है उसका स्पीड कितना रहता है, उसका स्पीड रहता है लगभग point zero five nine two point one seven six metre per second, यानी एक सेकेंड में आपका wide belt point zero nine metre से लेके point one seven six metre तक ट्रैवल करता है। उसके बाद आपका जो वाइट बेल्ट में मटेरियल कन्वे होता है वो कौन सा मटेरियल कन्वे होता है, नॉर्मली आपके वाइट बेल्ट में जो मटेरियल कन्वे होता है वो ग्रीन पेलेट कन्वे होता है। आपका जो वाइट बेल्ट रहता है वाइट बेल्ट का कैपेसिटी कितना रहता है, आपका जो वाइट बेल्ट रहता है उसका कैपेसिटी रहता है 270 टन पर आवर। उसके बाद आपका वाइट बेल्ट जो रहता है वाइट बेल्ट का एंगल कितना रहता है, वाइट बेल्ट का एंगल रहता है 12 डिग्री। उसके बाद आपको वाइट बेल्ट को जो मूव करने के लिए मोटर चाहिए होता है वो मोटर का कैपेसिटी रहता है 7.5 किलोवाट। और वाइट बेल्ट में जो आपका गियर बॉक्स लगा रहता है गियर रेशियो को रिड्यूस करने के लिए उसका रेशियो रहता है 187। और आपके वाइट बेल्ट में गियर बॉक्स जो रहता है उसमें लुब्रिकेशन क्या किया जाता है, उसमें 320 ग्रेड का गियर ऑयल का लुब्रिकेशन किया जाता है। और आपका जो वाइट बेल्ट का बियरिंग रहता है, वाइट बेल्ट को बियरिंग को ग्रीसिंग करने के लिए हम लोग नॉर्मली यूपी टू ग्रीस का यूज करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से 1.2 मिलियन टन pellet plant के वाइट बेल्ट के डिटेल के बारे में कुछ नया जानकारी मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा ही पसंद आए या तो इस तरह से आप आगे भी वीडियो देखना चाहते हैं या pellet plant के रिलेटेड कोई भी थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और Subscribe करने के लिए मत भूलिए।